ये वीडियो एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है जिसमें मैं आप लोगों को Vaccine से रिलेटेड कि Vaccine के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है। ऐसा नहीं है कि जो 18 साल से जो लोग 18 साल से लेकर 45 साल के जो लोग हैं वो सीधा गए हॉस्पिटल के अंदर और उन्होंने कहा कि हमें Vaccine लगवानी है, ऐसा नहीं है भैया, वो बाहर भेज देंगे तुमको, वो बिल्कुल भी तुम्हें Vaccine नहीं लगाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है उनको सारी की सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप, कितने टाइप की Vaccine को भारत सरकार ने अनुमति दे रखी है उसके बारे में भी मैं चर्चा करूंगा। वैसे मैं बता दूं कि तीन दो टाइप की Vaccine है अब तक, covaxin और कोविशील्ड, उनको भारत सरकार ने अनुमति दी है। एक तीसरे टाइप की जो Vaccine है जिसका नाम स्पुतनिक फाइव है, जो रशिया की है, जो सबसे पहले आने का जिसने वादा किया था, वो ये कह रहे हैं कि भाई हम भी भारत में आ रहे हैं। अभी तक फिलहाल उसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, तो यही चीज़ मैं यहीं पे कवर कर रहा हूँ। और बाकी सारी चीज़ें कि Vaccine लगवाने के लिए प्रोसेस क्या होगा, कितना फ्री होगी या जिसका कॉस्ट कितना लगेगा, इन सब चीज़ों के बारे में मैं चर्चा करने वाला हूँ इसी वीडियो के अंदर। तो उसके लिए मुझे चलना होगा अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर।
आप दो जगह पे रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, एक तो cowin की साइट के ऊपर जाकर, ये गवर्नमेंट की साइट है, और एक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं Arogya Setu के ऐप के ऊपर जाकर। अभी सबसे पहले हम cowin की जो वेबसाइट है उसी के ऊपर रजिस्ट्रेशन करना सीखेंगे। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको सबसे पहले यही दिखाई देगा जो आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है। फिर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन, रजिस्टर और साइन इन योर सेल्फ ये लिखा हुआ आएगा आपको। जब जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने सबसे पहले ये बॉक्स बन के आएगा। ये बॉक्स बन के आएगा, यहाँ पर आपको अपना नंबर लिखना है। नंबर लिखने के बाद यहाँ पे गेट ओटीपी करना है और ओटीपी आने के बाद जब आपको ओटीपी मिल जाएगा आपको एंटर ओटीपी करना और वेरीफाई करना है। ये आपको स्टेप करना सबसे पहले। एंटर करने के बाद सबसे फिर उसके बाद आपके पास यहाँ पर फोटो आईडी प्रूफ मांगा जाएगा। आप कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे, अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड, पहचान पत्र, जो आपने यहाँ पर फोटो आईडी प्रूफ है वो यहाँ पर लिखना है। फिर उसके बाद उसका नंबर यहाँ पे लिखना है। फिर जो उसमें जो नाम दिया गया है एज इन पैन कार्ड, जैसे यहाँ पे पैन कार्ड आपने बोला है तो यहाँ पे पैन कार्ड में जो नाम दिया गया है वही। अगर आपने यहाँ पे आधार कार्ड लिखा है तो यहाँ पे आधार कार्ड का ही नाम जो यहाँ पर था वही आधार कार्ड का नाम यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, male, female, others. Okay, registration इसके ऊपर बाद में आते हैं। फिर सबसे पहले यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर जो मैंडेटरी चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। देखो जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो एक तो फोटो आईडी प्रूफ आपको करनी पड़ेगी, select select appropriate ID card from the drop down list. आप उसमें कुछ भी कर सकते हैं, आप अपना आधार कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपना पहचान पत्र सेलेक्ट कर सकते हैं, या पैन कार्ड, जैसे कि जो भी आईडी प्रूफ है आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। फोटो आईडी नंबर आपको देना पड़ेगा, आपका नाम करना पड़ेगा, आपको ईयर ऑफ बर्थ और जेंडर जो आप करने के बाद फिर उसके बाद आपको रजिस्टर कर देना है। बिल्कुल इजी सा स्टेप है। फिर इसके बाद आता है, जब आप ये कर देंगे तो आपका सामने ये आ जाएगा लिखकर। फिर यहाँ पे एक स्केड्यूल आ जाएगा कि स्केड्यूल कैसे करना है। एक और चीज़ है, आप एक नंबर से एक बार आपने कोई फ़ोन नंबर ले लिया तो उस फ़ोन नंबर से आप टोटल आप अपने आप को प्लस में तीन और यानी टोटल चार बंदों को रजिस्टर करवा सकते हैं। जैसे यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है ऐड प्लस, प्लस का निशान दे रहा है यानी ऐड मोर, एक और भी आप ऐड कर सकते हैं, या यानी कि टोटल चार बंदे एक नंबर से रजिस्टर हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बता सकता हूँ कि जब आप ऐड मोर पे क्लिक करेंगे तो ऐड मोर पे वही सेम टू सेम प्रोसेस मांगा जाएगा। कोई आईडी मांगी जाएगी, जो आप पैन कार्ड रखेंगे, जो भी आप पहचान पत्र रखेंगे किसी दूसरे का, फिर उसके बाद वही नंबर वहाँ पे रखना होगा, जो उसके अंदर जो उस आईडी में जो नाम होगा वो नाम यहाँ पे आपने लिख देना है, जो जेंडर है वो सिलेक्ट कर देना है। फिर इसके बाद वही सेम टू सेम प्रोसेस आएगा यहाँ पर और वही यहाँ पे ऐड कर देना है, और ऐड करने के बाद फिर से ये देखो आप यहाँ पर वो ऐड हो जाएगा। खैर अपने पहले वाले स्टेप पे चलते हैं। अगर आपको ऐड नहीं करना है, देखो यहाँ पर ऐड करने के बाद यहाँ पे एक डिलीट का भी ऑप्शन आप चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आपको ऐड नहीं करना, आप अपने आप को सिंगल ही रजिस्टर करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर फिर उसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा, या फिर आपने ऐड कर दिया तो उसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा, तो आपको क्लिक करना है इस स्केड्यूल के ऊपर। यहाँ पर स्केड्यूल करना है, स्केड्यूल पे क्लिक करने के बाद स्केड्यूल पे क्लिक करेंगे, जैसे ही स्केड्यूल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये एक पोर्टल यानी ये एक चीज़ खुल के आएगी। आप यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करेंगे Vaccine के लिए। आ, सबसे पहले दिल्ली, दिल्ली आपने सेलेक्ट कर लिया, आप कौन सी जगह पर रहते हो दिल्ली के अंदर, या फिर कोई भी स्टेट, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, जो भी आप जहाँ पे रहते हो वहाँ पर ये करना है। फिर वहाँ पर सर्च करना है पिन कोड से भी। आप यहाँ पर एक और ऑप्शन भी है, बुक अपॉइंटमेंट फॉर Vaccination. आप एक तरीके से आप पैन कार्ड पिन कोड से भी आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और सर्च कर सकते हैं। ये दो तरीके हैं आपके सामने। फिर इसके बाद जैसे ही आप ये सर्च करोगे, सर्च करने के बाद वहां पर आपको जैसे ही आपने दिल्ली किया, दिल्ली लिखे, साउथ वेस्ट दिल्ली लिखा और सर्च किया, अब ये दिखाएगा कि दिल्ली में या साउथ वेस्ट या नॉर्थ वेस्ट दिल्ली में कहाँ पर क्या क्या कौन से हॉस्पिटल्स के अंदर ये Vaccine जो है वो उपलब्ध है। अभी मैं आप लोगों को थोड़ी देर में बताने वाला हूँ कि कौन से टाइप की Vaccine है, कौन जितनी टाइप की Vaccine को भारत सरकार ने अनुमति दे रखी है, फ्री है या फिर कॉस्ट कितना रुपया उसका लगेगा, कौन सी महंगी है कौन सी सस्ती, सारी चीज़ों की अभी थोड़ी देर में बात करने वाला हूँ। तो इसके बाद जैसे ही आप ये सिलेक्ट कर लेंगे दिल्ली नॉर्थ, यहाँ पर आपको दिखा देगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पे डेट दिखाएगा। आप कोई भी डेट, अप्रोप्रिएट डेट जो आप चाहते हैं कि मैं इस डेट, इस तारीख को फ्री हूँ, तो उस तारीख को आप अपनी डेट सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपके सामने सेंटर या फिर कहूँ जो हॉस्पिटल है वहाँ पर यह दिखाएगा कि वहाँ पर अवेलेबल है, यहाँ पर यह दिखाएगा कि अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपको बुक कर देना है, सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पर आपको बुक कर देना है। क्या हो गया, डेट हो गया। डेट होने के बाद आप यहाँ पर देख लीजिए कि आपको कौन से हॉस्पिटल में जाना है, वहां पर आपको दिखाता रहेगा। आप ये यहाँ पर बुक कर लीजिए, बुक करने का यहाँ पर ऑप्शन आएगा। फिर इसके बाद आपको टाइम स्लॉट सेलेक्ट करना है कि टाइम में कौन से 9 से 11, 11 से 1 या फिर 1 से 3, जो भी आपको अप्रोप्रिएट टाइम लगे उसके अकॉर्डिंग आप अप्रोप्रिएट टाइम कर सेलेक्ट कर लीजिए। आपको प्राइस भी दिया जाएगा। अभी मैं प्राइस के ऊपर आने वाला हूँ, अभी इसके ऊपर टेंशन नहीं लेनी है कितना रुपया लगेगा, अभी आ रहा हूँ इसके ऊपर। तो अभी क्या करना है, फिर इसके बाद आपको अप्रोप्रिएट टाइम सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद फिर आपके सामने एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, आप एक प्रिंट डाउनलोड कर लेंगे और आप क्या करेंगे, आपका जो ये है रजिस्टर हो चुका है और आपको जाकर बस यहाँ पर दिखाना है। अभी मैं बताऊंगा कि आप जब Vaccine लगाने जाएंगे, जो भी आपने तारीख लगी, जैसे आने वाले टाइम में कोई भी दो तारीख लिख ली या दो तारीख के बाद मैं ग्यारह से लेके एक बजे तक इसमें टाइम में लगा सकते हैं, तो इतना टाइम है आपके पास, तो इस टाइम स्लॉट को आपने किया। तो जब वहाँ पर जाएंगे उस हॉस्पिटल में, वहाँ पर क्या प्रबंध होने वाले हैं अभी आ रहा हूँ उसके ऊपर मैं। तो ये जब आपके सामने आ जाएगा, फिर इसके बाद ये जो एक Arogya Setu App के ऊपर भी सेम टू सेम प्रोसेस चलेगा, same to same process proceed proceed करना है। Vaccination, Vaccination के ऊपर प्रोसीड करने के बाद आपके सामने यहाँ नंबर आएगा, नंबर यहाँ पे वेरीफाई करना है, verify enter your number, proceed to verify, same to same वही प्रोसेस चलने वाला है इसके अंदर जो अभी आप लोगों को मैंने उसके अंदर बताया। ये Arogya Setu App करोगे। फिर अब बात करते हैं वैक्सीन सेंटर पर क्या होगा। वैक्सीन सेंटर पर जब आप जाएंगे, एक अधिकारी होगा या होम होम गार्ड हो सकता है, एनसीसी का हो सकता है या कोई वॉलंटियर हो सकता है, वो वहां पर आपकी आईडी चेक करेगा। जो भी आईडी आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त लगाई थी वो वहां पर आईडी आपकी चेक करेगा। आईडी चेक करने के बाद आपको वेटिंग एरिया में भेजा जाएगा। वेटिंग एरिया में भेजने के बाद वहां पर आपको थोड़ी देर वेट करवाया जाएगा। फिर वेटिंग एरिया के बाद फिर आपको वहां पर Vaccination एरिया में ले जाया जाएगा, वहां पर आपको Vaccine लगाई जाएगी और Vaccine लगाने के बाद आपको आधा घंटा रखा जाएगा, वहां पर बैठाया रह जाएगा कि कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है, कोई भी कोई बीमारी तो और नहीं हो रही। वैसे ऐसा कुछ नहीं है, अपनी जो Vaccine है वो बिल्कुल फ्री है। फिर भी फ्री का मतलब कि कोई भी साइड इफेक्ट नहीं हो रहे, बहुत असरदार Vaccine है, कोई भी ऐसा कुछ नहीं है। फिर फिर भी आपके ऊपर तीस मिनट तक निगरानी रखी जाएगी। इसके बाद Vaccine का असर कब से कब शुरू होगा? वैसे एक या दो दिन के अंदर असर दिखना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन असली असर चौदह दिन के बाद आपको नजर आने लगेगा। अब मैं बता देता हूं कि Vaccine कौन कौन सी है भारत सरकार ने जो अनुमति दे रखी है। एक है covaxin और एक है कोविशील्ड। एक महंगी है, ये महंगी है, ये सस्ती है, अभी आ रहा हूं इसके महंगी सस्ती के ऊपर। तो पहला डोज लगाने के बाद आप दूसरा डोज कब लेंगे? दूसरा डोज आप अट्ठाईस से बयालीस दिन के बीच में आपको दूसरा डोज लेना होगा। ये covaxin है। कोविशील्ड का क्या है? कोविशील्ड का पहला डोज लगाने के बाद दूसरा जो डोज होगा वो बयालीस दिन से छप्पन दिन के बीच के अंदर आपको लेना पड़ेगा। अब वॉक इन सुविधा किसके लिए मिलेगी? देखो वॉक इन सुविधा का मैं बता देता हूँ। वॉक इन सुविधा का मतलब होता है ऐसा नहीं है कि आप गए और सीधा अठारह साल, देखिए अठारह साल और जो पैंतालीस साल से जो नीचे नीचे, पैंतालीस साल से जो नीचे नीचे, तो ऐसा नहीं है कि आप गए हॉस्पिटल में और हॉस्पिटल में जाके बोला कि भाई मुझे ऐसे Vaccine लगवानी है और वो Vaccine नहीं लगा के देगा हॉस्पिटल वाला, वो आपको वहीं से भगा देगा। आपको करना क्या है, आपको रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी, जो अभी आपको जो प्रक्रिया मैंने समझाई है। तो वॉक इन सुविधा किसको मिलेगी? वॉक इन सुविधा का मतलब है जो पैंतालीस प्लस जो वाले लोग लोग हैं वो सीधा जा सकते हैं हॉस्पिटल के अंदर और हॉस्पिटल में जाने के बाद वो अपनी Vaccine लगवा सकते हैं, बिना रजिस्ट्रेशन के भी वो Vaccine लगवा सकते हैं वहां पर। ये वॉक इन सुविधा होती है। ये अट्ठारह साल से ऊपर जो आयु के जो लोग हैं और पैंतालीस साल से कम के जो लोग हैं उनके लिए ये सुविधा नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस प्लस लोगों के लिए ही है।
अब आओ देख, अब बात आती है पैसे की, जो क्योंकि पैसा सबसे बड़ा है भैया, मैं कि, किसको कितना देना पड़ेगा, कहाँ क्या लगेगा। अभी देखो भारत सरकार ने कहा है कि हम जो 18 साल से और 18 साल से जो ऊपर हैं और 45 साल से जो नीचे के लोग हैं इनसे हम रुपया लेंगे। बाकी के लिए संपूर्ण भारत में फ्री रखी गई थी, संपूर्ण भारत में कॉस्ट फ्री थी। जो 45 प्लस के जो लोग थे उनके लिए Vaccine बिल्कुल फ्री थी। अब फ्री किन के लिए नहीं है, वो 18 से लेके 45 के बीच के जो लोग हैं उनके लिए नहीं है। लेकिन भारत सरकार ने कहा है कि जो राज्य चाहें तो वहां पर वो चीज़ फ्री, ये जो Vaccine है वो फ्री रख सकते हैं। तो वहां पर जो फ्री रखी गई है, अब तक 24 राज्य जो हैं, यूनियन टेरिटरी और 24 राज्य हैं, उन्होंने कहा है कि हम यहाँ पर फ्री रखने वाले हैं। उनमें फ्री रखने वाले का मतलब है कि आप जाइए इन राज्यों में, अगर आप इन ये जो 24 राज्य हैं, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, बिहार, झारखंड, पंजाब, हरियाणा, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, गोवा, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, केरल, ओडिशा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, उत्तराखंड, ये शामिल है। अगर आप इनमें आते हैं तो आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई भी रुपया नहीं देना पड़ेगा। और क्या पता आने वाले टाइम में कुछ और राज्य जो हैं, जितने बचे हुए राज्य हैं वो शायद अब तक फ्री कर चुके हों, मैं अब तक की बता रहा हूँ, आप अपने राज्य का देख लेना। ओके, Vaccine लगवाने से पहले क्या करें? Vaccine लगवाने से पहले देखो आप थोड़ा बहुत नाश्ता करके जा सकते हैं। यदि आपको कोरोना हुआ है तो ठीक होने के बाद ही आप 4 से 6 हफ्ते बाद ही Vaccine लगाएं। बुखार है, खांसी है, नजला है तो आप टीका ना लगवाएं। बाकी ऐसा कोई भी इसमें साइड इफेक्ट मतलब कि कोई और भी चीज़ें इसमें नहीं बताई गई आप Vaccine क्यों ना लगवाएं, या फिर सिंपल सी चीज़ है, आप बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है तो आप जाके Vaccine लगवा सकते हैं, खाना खुना खाकर आप Vaccine लगवाएं। टीका लगवाने के बाद क्या होगा, आपको जैसे बताया कि आधा घंटा वहाँ पर रखा जाएगा, लेकिन टीका लगवाने के बाद शायद किसी को एलर्जी हो सकती है, किसी को दर्द हो सकता है, किसी को बुखार, ये तो कोई नॉर्मल सी चीज़ है। मैंने जितना सुना है, जितना मैं देख रहा हूँ, बुखार होना बहुत नॉर्मल सी चीज़ है, एक दो दिन बुखार होगी वो वापस ठीक हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। बाकी हेल्पलाइन इन्होंने यहाँ पर दी है कि आप इस पर कॉल कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बुखार ठीक नहीं हो रही है तो। ओके, सस्ती और महंगी के बारे में बात कर लेते हैं। covaxin, covaxin देखो अब तो मैंने बता दिया कि फ्री है, दोनों ही Vaccine Free है, आपको कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन फ्री कहाँ पर है? सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल में फ्री है, ये प्राइवेट हॉस्पिटल में फ्री नहीं है। कहीं आप पहुंच जाओ कि सरकार ने फ्री कर दी है तो आप प्राइवेट में चले जाओ, प्राइवेट में नहीं है, गवर्नमेंट में है। आप गवर्नमेंट में जाके Vaccine Free लगवा सकते हैं, लेकिन प्राइवेट में जाएंगे तो देख लीजिए कितना रुपया लगेगा। प्राइवेट में जाएंगे तो बारह सौ रुपया आप देख लीजिए, आप रुपया लेके जाना पड़ेगा, और यहाँ पर इसके लिए छः सौ रुपया देना पड़ेगा कोविशील्ड के लिए। ये इनकी कि भाई इफेक्टिव रेशियो कितनी है, 81% ये जो है वो इफेक्टिव है, 70% ये। और covaxin को किसने बनाया? आईसीएमआर ने, भारत बायोटेक ने मिलकर ये बनाई है। और ये ऑक्सफोर्ड यानी यूके की जो ऑक्सफोर्ड है एस्ट्राजेनेका ने इसने बनाया, और पुणे सीरम इंस्टीट्यूट ने इसको इसकी Vaccine बनाई है, इसकी डोजेज बनाए हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ को देख लेना। और यहाँ जो इन दोनों के साइड इफेक्ट बताए गए, देखो दोनों में सरदर्द होना तो बिल्कुल नॉर्मल सी बात है, तो बुखार के लिए ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पर कुछ आंकड़े मैंने दिए हैं कि भाई यहाँ कौन से कितने राज्यों को सरकार दे रही है, कंपनी कितने रुपए में दे रही है, तो इसमें आपको कोई भी इंटरेस्ट होना नहीं चाहिए।
आई होप सो आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये जो वैक्सीन ड्राइव है वो सबसे बड़ी वैक्सीन ड्राइव होने वाली है, तो सुरक्षित जाइए, सफलतापूर्वक इस चीज़ को सफल बनाइए और पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारे जो लोग हैं वो पैनिक हो रहे हैं इस चीज़ को लेकर, काफ़ी लोग जो डर रहे हैं कि इससे ये हो जाएगा उससे वो हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सही एक वैक्सीन है, तो इससे डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।